जय श्री राम। आज की कहानी का विषय है, लोग आपसे कभीसंतुष्ट नहीं होंगे। और कहानी का जो हीरो है वो कुत्ता है। रात के समय एक दुकानदार अपनी दुकान बंद कर ही रहा था कि एक कुत्ता दुकान के सामने आया। उसके मुंह में एक थैली थी जिसमें सामान के लिस्ट और पैसे थे। दुकानदार ने पैसे लेकर के सामान उस थैली में भर दिया। कुत्ते ने थैली मुंह में उठा ली और चलता बना। दुकानदार आश्चर्य आश्चर्यचकित होकर के कुत्ते के पीछे पीछे चल पड़ा, ये देखने के लिए कि इतने समझदार कुत्ते का मालिक कौन है। कुत्ता बस स्टॉप पर खड़ा रहा। थोड़ी देर बाद एक बस आई जिसमें वह चढ़ गया। कंडक्टर के पास आते ही अपनी गर्दन आगे कर दी। उसके गले में बेल्ट में पैसे और पते लिखे हुए थे। उस पते पर टिकट काट करके कंडक्टर ने उसके गले के बेल्ट में रख दिया। अपना स्टॉप आते ही कुत्ता आगे की दरवाजे की तरफ चला गया और पूंछ हिला करके कंडक्टर को इशारा किया। बस के रुकते ही उतर करके आगे चल दिया। दुकानदार भी पीछे पीछे चल ही रहा था। कुत्ते ने घर का दरवाज़ा अपने पैरों से दो तीन बार हल्के हल्के खटखटाया। अंदर से उसका मालिक आया और लाठी से उसकी पिटाई कर दी। बेचारा कुत्ता चुप रहा। दुकानदार ने मालिक से इसका कारण पूछा। मालिक ने बोला, इसने मेरी नींद खराब कर दी। चाबी साथ लेकर के ये नहीं जा सकता था क्या? जीवन की भी यही सच्चाई है। आपसे लोगों की अपेक्षाओं का कोई अंत नहीं है। जहां आप चुके वहीं पर लोग बुराई निकाल लेते हैं और पिछली सारी अच्छाइयों को भूल जाते हैं। इसलिए आप अपने अच्छे कर्म करते रहिए, लोग आपसे कभीसंतुष्ट नहीं होंगे। अपने सत्य मार्ग पर चलते रहिए, कर्म का रास्ता पकड़े रहिए, लोगों की अच्छाई और बुराई की परवाह किए बगैर, क्योंकि लोग आपसे कभीसंतुष्ट नहीं होंगे। जय श्री राम।